Launched in March 2019, it has already seen more than 10 million downloads
Asian champion भारत के स्टार मुक्केबाज अमित पंघाल ने बावन किलोग्राम में वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल हासिल कर इतिहास रच दिया था और वह यह उपलब्धि हासिल करने वाले पहले भारतीय पुरुष मुक्केबाज बन गए थे और कल ficci इंडिया sports अवार्ड्स 2019 में sports person of the year का अवार्ड जीता।
Division won the Boxing Championship in 2017, won the bronze medal in the light flyweight category at the 2017 Asian United Boxing Championship in May and qualified for the AIBA World Boxing Championship 2017 as well.
इस सिलसिले में जब एनएनआईएस स्पोर्ट्स ने उनसे बातचीत की तो उन्होंने बताया कि ओलंपिक के लिए बिल्कुल तैयार है और और फरवरी में होने वाले चाइना क्वालीफायर्स में वो ओलंपिक के लिए कोटा हासिल कर लेंगे।
He's become on 21 September 2009.
जी बिल्कुल, किसी भी स्पोर्ट्समैन का एक सपना होता है कि उसको अवार्ड मिले, स्पोर्ट्समैन अवार्ड मिले और मुझे भी एक अवार्ड मिला है, तो इससे बहुत ज़्यादा खुशी है और इससे काफ़ी मोटिवेट होता है कोई भी खिलाड़ी, इससे काफ़ी मोटिवेट होगा और आगे अपने आने वाले कॉम्पिटिशन्स में काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देगा।
अमित।
जी बिल्कुल, काफ़ी अच्छी हमारी ट्रेनिंग चल रही है और जो बिग बाउट है वो उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी हमारे ओलंपिक्स के लिए और आगे जाके हमें जो भी कंपटीशन होगा उसके लिए यहाँ की ट्रेनिंग और जो हमारी बेंगलोर अभी बेलारी में हमारा कैंप है उसकी ट्रेनिंग को लेके आगे ओलंपिक्स के लिए काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। जी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये बॉक्सिंग के लिए, खास करके मेरे लिए, क्योंकि मुझे हर राउंड के बाद अगर स्कोर पता चलता रहेगा तो हमें ये पता रहेगा कि हमने बाउट कितने अच्छे से आगे बढ़ानी है या कितने अच्छे से हमें मेंटेन रखनी है, उसका हमें काफ़ी हेल्प मिलेगी। जी बिल्कुल, ओलंपिक्स के लिए बिल्कुल प्रिपेयर हैं और अभी बस इंतज़ार है तो बस एक ओलंपिक कोटे का, और जैसे ही फरवरी आएगी हमें बिल्कुल ये रहेगा कि हम एक कोटा हासिल करें अपने देश के लिए और ओलंपिक्स के लिए रेडी रहें। जी चाइना क्वालीफायर है और उसके लिए ही अभी तैयारियां कर रहे हैं क्योंकि हमारा मेन कंपटीशन वही है अभी, उसके बाद कोटा हासिल करके उसके बाद देखेंगे कि हमें क्या खेलना है और मेन हमारा टारगेट ओलंपिक्स है।
Thank you sir.
Thank you.